नमस्कार दोस्तों, सभी स्टूडेंट्स और मेरे फ्रेंड्स कैसे हैं। आज अपन बात करेंगे एक BOTANY का नया टॉपिक के बारे में, खासतौर से अपने जो एम्ब्रियोलॉजी स्टार्ट कर रखी थी या फिर अपन कह सकते हैं प्लांट्स के अंदर जो अपना चैप्टर चल रहा था सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स, उसके अंदर एक टॉपिक है DOUBLE FERTILIZATION। और DOUBLE FERTILIZATION से कौन से कौन से क्वेश्चंस अपने RPSC हो, चाहे ASSISTANT PROFESSOR हो, चाहे नेट हो, सभी के अंदर DOUBLE FERTILIZATION से हमेशा क्वेश्चन बनता आया है और हमेशा बनता रहेगा। तो अभी अपन देखने वाले हैं कि भी इनसे कौन से कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं। ठीक है, अपन किस में देखते हैं ये प्लांट्स में। प्लांट्स में प्लांट्स के अंदर कौन से प्लांट्स में DOUBLE FERTILIZATION पाया जाता है, तो ये एंजियोस्पर्म में, एंजियोस्पर्म में पाया जाता है। अब चीज आती है कि DOUBLE FERTILIZATION कहते किसे हैं। ठीक है, क्योंकि अपनों को सभी को पता है कि भी प्लांट्स हैं, प्लांट्स में कौन सा जनन है, लैंगिक जनन। लैंगिक जनन में एक मेल गेमिट होता है और एक फीमेल गेमिट होता है। यहाँ पे मेल गेमिट में अगर अपन देखेंगे तो मेल गेमिट के रूप में पोलन ग्रेन होते हैं। पोलन ग्रेन कुछ इस प्रकार की स्ट्रक्चर होती है जिसके ऊपर दो मेम्ब्रेन जो है वो पाई जाती है और यहाँ पे दो कोशिकाएं पाई जाती हैं। तो पोलन ग्रेन में बड़ी वाली जो कोशिका होती है उसे वेजिटेटिव सेल, स्मॉल कोशिका को अपन कहते हैं जनरेटिव सेल। ये दो चीज़ें हैं। इसमें जनरेटिव जो सेल होती है ये क्या होती है कि इस कोशिका के अंदर तैरती रहती है, ऐसे बना सकते हैं अपन। ठीक है, बड़ी कोशिका वेजिटेटिव, इसके अंदर छोटी कोशिका जनरेटिव सेल होती है। इसकी आकृति इस बार ASSISTANT PROFESSOR में भी पूछी गई थी, लेंटिकुलर, लेंटिकुलर आकृति इसमें पाई जाती है। ठीक है, अब अपन देखेंगे इधर फीमेल गेमेटोफाइट की अगर अपन बात करेंगे या फीमेल का जो मेन पार्ट है, फीमेल गेमेटोफाइट की बात करते हैं। फीमेल गेमेटोफाइट किसे कहते हैं, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। एम्ब्रियो सैक को, एम्ब्रियो सैक को क्या कहा जाता है, फीमेल गेमेटोफाइट कहा जाता है। जबकि पोलन ग्रेन को क्या कहा जाता है, मेल गेमेटोफाइट कहा जाता है। मेल गेमेटोफाइट हो चाहे फीमेल गेमेटोफाइट हो, ऐसी जगह जिसके अंदर गेमेट्स का निर्माण होता है उसे गेमेटोफाइट के नाम से जानते हैं। तो मेल गेमेट का निर्माण किसमें होता है, तो अपन देखेंगे पोलन ग्रेन के अंदर, तो ये मेल गेमेट का पोलन ग्रेन को कहेंगे। फीमेल गेमेट का जो निर्माण है वो किसमें होता है, तो एम्ब्रियो सैक में होता है, इसलिए एम्ब्रियो सैक को क्या कहते हैं, फीमेल गेमेटोफाइट के नाम से जानते हैं। अब अपन एक स्ट्रक्चर देखते हैं यहाँ पे, ठीक है, इसकी स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाई है। अब अपन इसकी देखते हैं कि एम्ब्रियो सेक जो है वो किसमें पाया जाता है, तो ये किसमें पाया जाता है, ओव्यूल के अंदर पाया जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे अगर अपन एक कॉमन स्ट्रक्चर देखेंगे तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार की स्ट्रक्चर है। ये सबसे नीचे की तरफ फ्लावर के अंदर एक स्ट्रक्चर होती है जिसे थैलेमस के नाम से जानते हैं। इसके ऊपर क्या पाई जाती है, ओवेरी पाई जाती है, और ओवेरी का ऊपर वाला जो पार्ट है वो क्या बनाता है, स्टिग्मा बनाता है। यहाँ पे अगर अपन देखेंगे तो मेल पार्ट पाया जाता है जिसे अपन क्या कहते हैं, स्टेमन कहते हैं। ये कॉमन चीजें हैं जो आप लोगों को पहले से पता होनी चाहिए। ये नीचे वाला जो पार्ट है जिसे अपन क्या कह रहे हैं, ओवेरी, ओवेरी है। ओवेरी के अंदर कुछ इस प्रकार के जो स्ट्रक्चर है वो छोटे-छोटी इस प्रकार की स्ट्रक्चर लगी रहती है जिसे अपन क्या कहते हैं, ओव्यूल कहते हैं। किसे कहते हैं, ओव्यूल कहते हैं। अब ओव्यूल की अगर स्ट्रक्चर ऐसे अपन देखेंगे कि ओव्यूल की स्ट्रक्चर कैसी होती है, तो यहां पर अपन देखेंगे ये क्या है, एम्ब्रियो सैक है। तो यहां पर अब अपन आते हैं ओव्यूल। ओव्यूल के अंदर क्या होता है, एम्ब्रियो सैक होता है यहां पे। अब चलो इसकी छोटी सी स्ट्रक्चर बना देता हूं। एम्ब्रियो सैक के दो आवरण इस प्रकार से प्रेजेंट होते हैं, इस प्रकार की स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, उसे अपन क्या कहते हैं, ओव्यूल के नाम से जानते हैं। ओव्यूल के अंदर ये वाला जो पार्ट है इसे क्या कहते हैं, एम्ब्रियो सैक कहते हैं, ठीक है। और पूरा पार्ट क्या है, ये ओव्यूल है। इसके अंदर जो कोशिकाएं भरी हुई है ओव्यूल के अंदर उसे क्या कहते हैं, न्यूसिलस कहते हैं। यहां तक ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। यहां अगर अपन देखेंगे कि ओव्यूल में एक नीचे की तरफ बड़ी सेल होती है, दो छोटी सेल होती है, इस प्रकार से। किस साइड में, तो ये जो एंड है जहां पर ओव्यूल की जो परतें हैं जिसे इंटेग्यूमेंट कहते हैं, वो इंटेग्यूमेंट यहां पर ओपन रहती है, एक छोटा सा छिद्र बनाती है जिसे माइक्रोपाइलर एंड कहते हैं।
क्या कहते हैं? माइक्रोपाइलर द्वार कहते हैं, बीजांड द्वार कह सकते हो, माइक्रोपाइलर एंड कह सकते हो। इसके पास में ये जो बड़ी सेल होती है इसे क्या कहते हैं? एग कोशिका कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? एग सेल कहते हैं। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। ये दोनों को क्या कहते हैं? सिनर्जिड कोशिका कहते हैं। यहाँ पे छोटी छोटी तीन कोशिका पाई जाती है जिन्हें अपन क्या कहते हैं? एंटीपोडल कहते हैं। यहाँ पर दो केंद्रक पाए जाते हैं जिन्हें पोलार न्यूक्लियाई के नाम से जानते हैं। यहाँ तक दोनों क्या हुआ, ये मेल पार्ट और ये फीमेल पार्ट है। यहाँ तक समझ में आ गया सबको। अब अपन आगे चलते हैं कि जैसे ही ये जो पोलन ग्रेन है, ये पोलन ग्रेन यहाँ पे आता है, कहाँ पे? स्टिग्मा के ऊपर। ये फ्लावर का जो फीमेल पार्ट है इसे अपन क्या कहते हैं? पिस्टिल। इसे पिस्टिल कहते हैं। पिस्टिल का ये वाला जो पार्ट है इसे क्या कहते हैं? इसे स्टिग्मा कहते हैं। इस स्टिग्मा के ऊपर यहां पे क्या आता है? पोलन ग्रेन है वो आता है। ठीक है, पोलन ग्रेन आता है। तब तक इसमें जो जनरेटिव सेल होती है, ये सेल, ये क्या करती है? माइटोसिस डिवीजन करती है। माइटोसिस डिवीजन करने से दो न्यूक्लियाई बना लेती है। क्या बना लेती है? दो केंद्रक बना लेती है, जिसे क्या कहते हैं? मेल गेमिट कहते हैं। तो मेल गेमिट कितने बन गए अब? दो बन गए। एक कोशिका वेजिटेटिव है और दो केंद्रक यहां पे बन गए। टोटल कितने हुए? तीन। तो यहां पे अपन कह सकते हैं इस स्टेज में जब आता है इसमें कितने केंद्रक होते हैं? एक ये केंद्रक होता है, दो ये केंद्रक होते हैं। ये कंडीशन होती है। अब जैसे ही ये स्टिग्मा के ऊपर पोलन ग्रेन पहुंचता है, इसमें क्या होता है? अंकुरण होता है। अंकुरण होने से यहाँ पे इसमें क्या निकलेगी? पोलन ट्यूब निकलेगी। और ये कहाँ पहुंचेगी? जो ओव्यूल है, ओव्यूल के माइक्रोपाइलर जो एंड है यहाँ पे पहुंचती है। ये जो पोलन ट्यूब है, इस पोलन ट्यूब को अगर अपन ऐसे बनाएं, यहाँ बनाएं, यहाँ पे बनाएं, तो अपन ऐसे बना सकते हैं, इस प्रकार से बनेगी ये। ठीक है, अब अपन देखेंगे इसमें दो जो मेल न्यूक्लियाई है वो यहाँ पे चलेंगे, एक मेल न्यूक्लियाई और ये दूसरा मेल न्यूक्लियाई है। ये जो वेजिटेटिव सेल जो है, ये वाला केंद्रक है, ये सबसे आगे की तरफ रहेगा। ठीक है, तो ये दोनों जो मेल न्यूक्लियाई ये अपने क्या है, दोनों काम के हैं। इन्हें क्या कहते हैं अपन? मेल न्यूक्लियाई, मेल न्यूक्लियाई कहते हैं। ये मेल न्यूक्लियाई पोलन ट्यूब में आगे आगे चलते रहते हैं। कई बार क्वेश्चन आता है कि मेल न्यूक्लियाई के पीछे की तरफ एक प्लग बनता है, डिपोजिशन बनता है, जिसे क्या कहते हैं, तो ये जो प्लग बनता है यहाँ पे कि ये पोलन ग्रेन पीछे ना चले जाए, तो ये किसके पाए जाते हैं, कैलोज के। कैलोज के क्या बनते हैं, ये प्लग बनते हैं, ठीक है ना, ताकि ये पीछे ना चला जाए। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है पोलन ट्यूब के अंदर जो प्लग बनते हैं वो किसके बनते हैं, तो कैलोज के बने होते हैं वो, ठीक है। मेल न्यूक्लियाई जो है ये पोलन ट्यूब की जो ग्रोथ नीचे की तरफ हो रही है, फीमेल की तरफ जो अट्रैक्ट हो रही है, वो उसका कारण कौन सा आयन पूछा जाता है कई बार, तो यहाँ पर कौन सा आयन है, कैल्शियम आयन होता है, जो इसको डायरेक्शन देता है और इसकी ग्रोथ को क्या करता है, इंड्यूस करता है। तो इस प्रकार से पोलन ट्यूब जो है वो कहाँ तक पहुँचेगी, यहाँ तक पहुँचती है, ठीक है। अब अपन अगला डायग्राम अगर अपन देखेंगे यहाँ पे, देखो आगे अपन देखते हैं कि एक कोई भी मैं जैसे मान लो यहाँ पे बना देता हूँ, ये क्या है, इस प्रकार के स्ट्रक्चर है, और यहाँ पे क्या है, तीन एंटीपोडल कोशिका उपस्थित है। यहाँ पे अगर अपन देखेंगे इनर इंटेगुमेंट और ये आउटर इंटेगुमेंट होता है। इस प्रकार की स्ट्रक्चर होती है किसकी, ओव्यूल की। यहाँ और अगर देखोगे तो ये आउटर इनर और ये आउटर इंटेगुमेंट होता है। ये किसकी स्ट्रक्चर है, पूरे ओव्यूल की स्ट्रक्चर है। इसमें ये क्या प्रेजेंट है यहाँ पे अपन देखेंगे तो ये जो पार्ट अपन पढ़ रहे हैं ये किसका है, एम्ब्रियो सेक का है। ये पार्ट जो है वो क्या है, एम्ब्रियो सेक। ये सबसे इंपॉर्टेंट अपने लिए एम्ब्रियो सेक है। यहाँ पे अगर अपन देखेंगे, अब सपोज यहाँ पे मैं बना रहा हूं कि कोई स्टिग्मा रही होगी और यहाँ पे क्या आया होगा, पराग कण या पोलन ग्रेन जो है वो यहाँ पे आया होगा और उसका क्या हुआ होगा, जर्मिनेशन हुआ होगा। जर्मिनेशन यदि हुआ होगा तो यहाँ पे अपन देखेंगे तो इसमें क्या बनेगी, एक पोलन ट्यूब जो है उसका निर्माण हुआ होगा। तो यहाँ से जो इनर लेयर है इससे क्या निकलती है, एक पोलन ट्यूब निकलती है। यहाँ पे एक आइडियल स्ट्रक्चर बना रहा हूं, ये स्ट्रक्चर बन गई यहाँ पे, ठीक है ना। बड़ी मैंने इसलिए बनाई है ताकि आपको समझा सके अपन, ठीक है। यहाँ से बन गई। इसमें दो केंद्रक जो चलते हैं, एक ये एक ये, ये क्या है, दोनों मेल न्यूक्लियाई।
मेल न्यूक्लियाई, ये मेल न्यूक्लियाई आ गई। मेल न्यूक्लियाई, अब अपन देखेंगे कि ये जो पोलन ट्यूब है, pollen tube, pollen tube enter कहां से कर रही है, तो माइक्रोपाइलर एंड से। ये क्या है, माइक्रोपाइलर एंड से एंटर करेगी। अब कई बार पूछा जाता है कि पोलन ट्यूब जैसे ही माइक्रोपाइलर में एंड में एंटर करती है तो एंटर करने के बाद में कौन से सेल के साथ में ये डी अटैच होता है, मतलब यह अटैच होता है, ये अपन कह सकते हैं अटैच होता है। तो ये किसके साथ में अटैच होगा, सिनर्जिड कोशिकाओं के साथ। पोलन ट्यूब एंटर जब करती है तो कौन सी कोशिका में एंटर करती है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पे ये जो एंटर करती है ये किस में एंटर करेगी, यहाँ पे तो ये एंटर करेगी सिनर्जिड कोशिका में। सिनर्जिड कोशिका में एंटर कराने के लिए एक इस प्रकार की स्ट्रक्चर होती है जिसे अपन क्या कहते हैं, फिलीफॉर्म एपरेटस कहते हैं। फिलीफॉर्म एपरेटस कहते हैं, ठीक है ना। कई बार ये क्वेश्चन भी आ चुका है कि फिलीफॉर्म एपरेटस कहाँ पाया जाता है और इसका काम क्या है। तो अपन क्या कहेंगे कि जो पोलन ट्यूब आती है उसको डायरेक्शन देना, अंदर की तरफ प्रवेश कराना, उसके लिए जो काम है वो किसका काम है, फिलीफॉर्म एपरेटस का काम है। फिलीफॉर्म एपरेटस क्या करता है, जैसे ही दोनों मेल न्यूक्लियाई अंदर की तरफ एंटर करते हैं, यहां ये क्या करेंगे, मेल जो यहां पे अपन देखेंगे दोनों जो मेल न्यूक्लियाई है वो क्या करेंगे, आगे की तरफ एंटर करेंगे और किस में चले जाएंगे, फिलीफॉर्म एपरेटस में चले जाएंगे। फिलीफॉर्म एपरेटस इस प्रकार की स्ट्रक्चर क्रिएट करता है कि दोनों मेल न्यूक्लियाई को ये सिनर्जिड सेल धीरे धीरे क्या होने लगती है, यहाँ पर नष्ट होने लगती है, डीजनरेट होने लगती है और ये मेल न्यूक्लियाई है वो यहाँ पे आ जाते हैं इस प्रकार से। दोनों मेल न्यूक्लियाई जो है वो कहाँ पे आ गए, एम्ब्रियो सैक में आ गए। एक मेल न्यूक्लियाई जो है सबसे पहले वो किसके साथ में बाइंड होगा, इसके साथ। किसके साथ में, एग के साथ। तो यहां पे जब एग के साथ में, क्योंकि दोनों जो मेल न्यूक्लियाई वो कैसे होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं। एग है, ये भी क्या है, एग है ये तो, तो ये वैसे भी गेमेट होते हैं वो कैसे होते हैं, हैप्लॉइड ही होते हैं। तो ये भी क्या है, मेल न्यूक्लियाई है, ये भी कैसा है, हैप्लॉइड है। दोनों के बीच में क्या हुआ, निषेचन हुआ, फ्यूजन होगा। फ्यूजन होने से ये जो स्ट्रक्चर बनेगी यहां पर, इन दोनों के फ्यूजन होने से ये जो स्ट्रक्चर बनेगी ये क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। फर्स्ट फर्टिलाइजेशन, क्योंकि जब मेल और फीमेल गेमेट का जब फ्यूजन होता है उसे अपन क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन कहते हैं। तो पहले जो मेल न्यूक्लियाई है वो किसके साथ में फ्यूज होगा, फर्स्ट वाला वो एग के साथ फ्यूज होगा जिसे अपन फर्स्ट फर्टिलाइजेशन कहते हैं। और इसके दौरान क्या बनेगा, जाइगोट बनेगा। ये जाइगोट बन गया और कैसा बनेगा ये, टू एन बनेगा ये, क्योंकि हैप्लोइड और हैप्लोइड दोनों फ्यूज होते हैं तो क्या बन गया, डिप्लोइड जाइगोट बना। इसे क्या कहते हैं, प्रथम फर्टिलाइजेशन के नाम से जानते हैं, प्रथम निषेचन कहते हैं, फर्स्ट फर्टिलाइजेशन। सेकंड अगर अपन देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पे सपोज आप देखो जैसे कि अब आपके पास में ये क्या है, दो पोलर न्यूक्लियाई पहले से उपस्थित हैं, इन्हें क्या बोलते हैं, प्राइमरी पोलर न्यूक्लियाई बोलते हैं। कि कैसे हैं दोनों, एन प्लस एन है, ठीक है। दोनों का पहले तो क्या होगा, फ्यूजन होगा। फ्यूजन होने से इस प्रकार का एक बनाएंगे, जो कौन सी स्ट्रक्चर बनेगी, टू एन। दोनों के फ्यूजन होने से टू एन स्ट्रक्चर बनेगी, जिसे अपन क्या कह सकते हैं, secondary polar nuclei, secondary polar nuclei कहते हैं, ये बनेगी, ठीक है। अब सेकेंडरी पोलर न्यूक्लियाई बन गई। अब अपन देखेंगे सेकेंडरी पोलर न्यूक्लियाई जो है वो किसके साथ में फ्यूज होगा, तो मेल न्यूक्लियाई के साथ में। मेल न्यूक्लियाई कैसा है, हैप्लोइड है, यहाँ पे कैसा है, हैप्लोइड है। इन दोनों का क्या होगा, फ्यूजन होगा, इस प्रकार की स्ट्रक्चर बनेगी। हो गया फ्यूजन। ये क्या हुआ, फर्टिलाइजेशन। किसके साथ में, सेकेंडरी जो मेल न्यूक्लियाई है, मतलब एक और दो मेल न्यूक्लियाई था, फर्स्ट और सेकंड। ये कैसा था, फर्स्ट मेल न्यूक्लियाई, और ये कैसा है, सेकंड मेल न्यूक्लियाई है, मेल गेमिट है मतलब। तो मेल गेमिट सेकंड जो फ्यूज होगा वो किसके साथ में होगा, सेकेंडरी मेल, आ, मतलब पोलर न्यूक्लियाई के साथ में फ्यूज होगा, इसके साथ। और ये क्या बनाएगा, three N structure, three N structure बनेगी। थ्री एन जो स्ट्रक्चर बनेगी उसे क्या कहेंगे, तो थ्री एन जो स्ट्रक्चर बनती है इसे कहते हैं अपन प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल। इसे क्या कहते हैं, प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल के नाम से जानते हैं। कैसी होगी, थ्री एन स्ट्रक्चर है ये, ये आपको विशेष याद रखना है। और ये फर्टिलाइजेशन जो हुआ है, ये फर्टिलाइजेशन कैसा कहलाएगा, सेकेंडरी फर्टिलाइजेशन के नाम से जाना जाएगा। इसे अपन कह सकते हैं सेकेंडरी फर्टिलाइजेशन, ये सेकेंडरी फर्टिलाइजेशन हो गया। इस प्रकार से फर्टिलाइजेशन कितनी बार हुआ है? पहला फर्टिलाइजेशन यहाँ पे हुआ है और सेकेंडरी फर्टिलाइजेशन यहाँ पे हुआ है। इसलिए प्लांट्स के अंदर खास तौर से एंजियोस्पर्म में दो बार फर्टिलाइजेशन होता है। पहला फर्टिलाइजेशन से जाइगोट बनता है और जाइगोट आगे जाके क्या बनाएगा? एम्ब्रियो। और सेकंड जो फर्टिलाइजेशन होता है वो secondary polar nuclei plus male gamete के साथ में होता है, जिससे सेकंड फर्टिलाइजेशन होता है और बनने वाली थ्री एन स्ट्रक्चर बनती है, ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर बनती है, जिसे प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल कहते हैं। अब ये स्ट्रक्चर अपने सामने बन गई है। आगे अपन देखेंगे, देखो अपने सामने जो स्ट्रक्चर बनी है वो देखते हैं अपन। पहला, पहला अपने पास क्या है? मेल न्यूक्लियाई, मेल गेमिट किसके साथ जुड़ा, कैसा है ये? एन है। किसके साथ जुड़ा है ये? एग के साथ। ये भी कैसा है? एन है। बना क्या अपने पास में? जाइगोट। जाइगोट कैसा है? तो यहां पे अपन कह सकते हैं, यहां पे अपन कह सकते हैं टू एन स्ट्रक्चर बनी है। और ये जो जाइगोट है ये कन्वर्ट किस में होगा? कंटिन्यू माइटोसिस डिवीजन करेगा, जिसके कारण से एम्ब्रियो का निर्माण करेगा, एम्ब्रियो या भ्रूण का निर्माण करता है। यह हो गया पहला फर्टिलाइजेशन। सेकंड अगर अपन देखेंगे तो यहां पे सेकंड, तो सेकंड में मेल गेमिट प्लस किसके साथ में होगा सेकंड? तो सेकेंडरी पोलर न्यूक्लियाई के साथ में फ्यूजन होगा। ये कैसा है? टू एन स्ट्रक्चर है। और ये कैसा है? एन स्ट्रक्चर है। दोनों का जब फ्यूजन होगा तो कैसी स्ट्रक्चर बनेगी? थ्री एन स्ट्रक्चर बनेगी। और उस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? Primary endosperm, primary endosperm cell कहते हैं। ये जो प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल जो होती है वो कैसी होती है? ट्रिप्लॉइड होती है। और इससे क्या बनेगा आगे जाके? कंटिन्यू डिवीजन होगा माइटोसिस और एंडोस्पर्म स्पर्म स्ट्रक्चर का निर्माण होता है। इसे क्या कहते हैं? भ्रूण पोष के नाम से जानते हैं। ठीक है, भ्रूण पोष क्या करता है, जो एम्ब्रियो बना है उसको क्या देगा ये? न्यूट्रिशन या भोजन। तो जो एम्ब्रियो का विकास होगा उस विकास के दौरान उसको जो भोजन प्रोवाइड कराएगा वो कौन कराएगा? भ्रूणपोष का निर्माण मतलब करवाता है। तो भ्रूणपोष का ये पूछा जाता है कि कैसी स्ट्रक्चर है, तो आप कहोगे ट्रिप्लोइड स्ट्रक्चर है, ट्रिप्लोइड त्रिगुणित संरचना है। किसमें? एंजियोस्पर्म में। ये किसकी बात कर रहे हैं अपन? एंजियोस्पर्म या आवर्त बीजी पादप के अंदर। अगर यही स्ट्रक्चर अगर अपन देखेंगे किसमें? जिम्नो में, जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म में जो एंडोस्पर्म होता है वो कैसा होता है? हैप्लोइड होता है, जबकि एंजियोस्पर्म में कैसा होता है? ट्रिप्लोइड। तो यहां पर हैप्लोइड क्या होता है? एंडोस्पर्म, एंडोस्पर्म। इसका मतलब एंजियो जिम्नोस्पर्म में DOUBLE FERTILIZATION स्ट्रक्चर नहीं बनती है, ठीक है, जबकि DOUBLE FERTILIZATION का जो कैरेक्टर है वो किसका है? केवल एंजियोस्पर्म का कैरेक्टर होता है, जिसमें दो बार फर्टिलाइजेशन होता है, एक बार में जाइगोट बनता है, दूसरे वाले से प्राइमरी एंडोस्पर्म बनता है। प्राइमरी एंडोस्पर्म में लगातार माइटोसिस डिवीजन होने के कारण से उसमें क्या बनता है? एंडोस्पर्म का निर्माण होता है, जो क्या करता है, इसको फूड का, आ, फूड प्रोवाइड करवाता है। ठीक है, ये वाली कंडीशन हो गई। तो DOUBLE FERTILIZATION के बारे में जो क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार पूछा जाता है कि DOUBLE FERTILIZATION की स्टडी किसने की थी। ठीक है, तो DOUBLE FERTILIZATION डिस्कवरी कह सकते हैं, डिस्कवरी कह सकते हो नवाज़चीन ने की थी। कब? 1898, ठीक है ना, अठारह सौ अट्ठानवे के आसपास में नवाज़चीन ने DOUBLE FERTILIZATION की स्टडी की थी। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है कि नवाज DOUBLE FERTILIZATION की स्टडी किसने की थी, तो नवाज़चीन ने की थी। ये क्वेश्चन भी आ चुका है। ये सभी चीज़ें जो मैंने इंपॉर्टेंट बताई वो सभी क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं। इसमें मैंने कोई भी चीज़ आपको एक्स्ट्रा नहीं बताई है। जो क्वेश्चन आना होगा वो इसमें से आपको DOUBLE FERTILIZATION का टॉपिक जो होता है उसमें से आपको पूरा मिल जाएगा। अगला टॉपिक अगर अपन डिस्कशन करेंगे तो उसमें आ जाएगा आपका एंडोस्पर्म, कि एंडोस्पर्म का निर्माण आगे जाके कैसा होगा।
उसके बाद में जो टॉपिक आएगा उसमें करेंगे कि एम्ब्रियो का निर्माण कैसे होगा। तो ये एक छोटा सा वीडियो था, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। तो आप लोग जरूर रेस्पॉन्स देके जाइए कि कैसा लगा आप लोगों को। सभी जो भी फर्स्ट ग्रेड के प्रिपरेशन करें उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, आज के लिए अपना जो टॉपिक है ये कंप्लीट होता है। Thank you friends.